Good morning friends, welcome you all a very lazy Monday. <laughs> This is Ajay and you're watching Ajay Blog Lovers channels. Today we are going to discuss about crude oil, क्योंकि मैंने crude oil पे कल का जो RESULT आया था OPEC का, वो तो मैंने आप वीडियो बना दिया था, लेकिन अब उसके इम्पैक्ट्स क्या रहेंगे, आगे हम क्या कर सकते हैं, क्योंकि OPEC Meeting खत्म हो चुकी है, सारे इम्प्लीकेशंस जो भी होने वाले थे वो खत्म हो चुके हैं। अब आगे crude oil का क्या रहेगा, बाय रहेगा मतलब ऊपर के लेवल्स रहेंगे या नीचे के लेवल्स रहेंगे, और न्यूज़ क्या क्या आई है, BREAKING NEWS क्या क्या आई है, उसका क्या इम्पैक्ट रहने वाला, उसके बारे में डिटेल एनालिसिस किया जाएगा, राइट। काफ़ी सारी न्यूज़ है, ठीक है ना। उसके बाद आपको टेक्निकल चार्ट का एनालिसिस डिटेल में किया जाएगा, रिस्क मैनेजमेंट, और काफ़ी कितने लोगों को लगता है दोस्तों कि जो मैं geopolitical news वगैरह है Crude Oil से रिलेटेड जिसका एनालिसिस करता हूँ वो रियली मैटर करती है या नहीं करती है, कमेंट सेक्शन में लिखिए दोस्तों। ये दोस्तों मेरा दूसरा चैनल है जहाँ पे मैं मोटिवेशनल वीडियोस बनाता हूँ स्टॉक मार्केट से रिलेटेड, सारी जो भी ट्रिक्स वगैरह होती है, ऐसा क्या होता है कि हम स्टॉक मार्केट में सक्सेस हो जाएं, क्यों लोग स्टॉक मार्केट में लॉस खाते हैं, तो मैं कोशिश करता हूँ कि इसमें आपको मोटिवेशन दूँ कि आपको स्टॉक मार्केट में किस तरीके से ट्रेड करना, किस तरीके से क्या करना। तो अगर आपको ये चैनल अच्छा लगता है तो इस चैनल को भी आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा के सिलेक्ट ऑल कर सकते हैं। तो दोस्तों जल्दी जल्दी से वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। रिक्वेस्ट है दोस्तों, प्लीज़ इस वीडियो को पूरा देखें शुरू से लेकर आखिर तक। आधा वीडियो देख के कभी भी कमेंट ना करिए दोस्तों, आधा वीडियो देखेंगे तो आपको नहीं पता चल जाएगा कि मैं वीडियो में क्या बोलने वाला हूँ दोस्तों। तो दोस्तों जल्दी से वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। अभी है Crude Oil 87.75 पे। तो काफ़ी लोग मुझसे पूछ रहे हैं व्हाट्सएप पे कि सर भाई बता दो सर क्या करना है, ठीक है ना। वीडियो का वेट करते हैं, काफ़ी खुशी मिलती है दोस्तों। तो काफ़ी सारी न्यूज़ आई है, देखिए मैं आपको बता देता हूँ। देखिए तो दोस्तों मुझे लग रहा है कि यहाँ पे अमेरिका हारता हुआ नजर आ रहा है, राइट, क्लियरली। देखो China is expanding its energy footprint in the Middle East, right. तो पहले ये वाली न्यूज़ कर लेते हैं। देखिए, is this the next major threat for oil demand? Manufacturing growth in the United States slowed in September to its the lowest rate since the pandemic recovery started. Global maritime trade growth is showing a sign that global economic slowdown is underway. Major trading houses are not concerned about a serious pullback in crude demand. Right. तो देखिए, देखो मेजर थ्रेट मैं आपको पहले बता चुका हूँ Crude Oil में मेरा क्या ओपिनियन रहता है दोस्तों, लेकिन इस न्यूज इस न्यूज़ के बाद मैं एक और न्यूज़ देखने वाला हूँ जिसके बारे में आपको बताने वाला हूँ। ये वाली न्यूज़ है, बड़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। Russia sign fuel deal with Taliban. देखिए रशिया क्या कर रहा है, ठीक है ना, मैं इस न्यूज़ के क्या इंपैक्ट होने वाले हैं वो मैं आपको बताऊंगा डिटेल में दोस्तों। रशिया क्या कर रहा है, चुन चुन के जो रशिया जो यूएस के दुश्मन है ना, उनको चुन चुन के ले रहा है और उनके साथ डील कर रहा है। अब देखो तालिबान के साथ डील कर ली, क्योंकि तालिबान पे तो यूएस हमला करता है, पाकिस्तान से हमला करवाता है, राइट, ठीक है ना। तो उसके साथ डील कर दी फ्यूल की, ठीक है ना। तो रशिया क्या है, सारे जो भी दुश्मन वगैरह हैं उनको इकट्ठा कर रहा है और उनको तेल बेच रहा है अपना। तो देखिए Russia is join the shortlist of capital willing to trade with Taliban. Moscow inked a preliminary agreement with the Taliban to provide Q fuels to Afghanistan, though what is set to receive in return is not very clear. There is some speculation that Russia will receive agriculture goods and potential future access to Afghanistan vast natural resources well. तो अब रशिया अफगानिस्तान में अपने पाँव फैलाना चाह रहा है, क्योंकि अफगानिस्तान तो इंडिया तो वो यूएस तो बिल्कुल ही सपोर्ट नहीं करता अफगानिस्तान को, राइट। तो इंडिया के लिए तो कोई दिक्कत ही नहीं है, क्योंकि इंडिया तो वैसे ही सपोर्ट करता है अफगानिस्तान को, तालिबान को भी मतलब आजकल सपोर्ट कर ही रहा है, राइट, ठीक है ना। तो दोस्तों ये वाली न्यूज़ है बड़ी इंपैक्ट है, क्योंकि क्यों क्या होता है ना, जब रशिया कोई लॉन्ग टर्म डील साइन करता है ऑयल से रिलेटेड, तो उसका मार्केट पे इंपैक्ट पड़ता है। क्या इंपैक्ट पड़ता है? तो इससे ये इंपैक्ट पड़ता है कि दोस्तों जो रशिया का ऑयल है वो सर्कुलेट हो रहा है, ठीक है ना। वो अगर देखो रशिया का ऑयल कहीं सर्कुलेट होता है दोस्तों, ठीक है ना, तो वो पीछे के रास्ते से सर्कुलेट होके सभी कंट्रीज में जाता है। तो मुझे नहीं लगता किसी भी तरीके से अभी ऑयल की कोई भी डिमांड जो इन्होंने OPEC कंट्रीज ने कोशिश की है महंगाई और बढ़ाने की, Crude oil को और महंगा करने की, वो कोशिश सिर्फ नाका कामयाब हुई ओनली मुझे लगता है एक से दो दिन के लिए, बाकी कोई मतलब नहीं है। और दूसरी जो सबसे बड़ी न्यूज़ है ये वो देखिए आप यहाँ पे, मैंने आपके लिए न्यूज़ निकाली दोस्तों, काफी मैंने रिसर्च किया। White House disappointed with the OPEC short sighted decision. तो आपने ये न्यूज़ पढ़ी होगी, मैंने फ्लैश भी की थी मेरे काफी सारे वीडियोस में कि जब OPEC का देखो यहाँ पे भी रशिया का दबदबा बना। रशिया ने अगर आपको मेरी अगर आपने पढ़ा होगा, ठीक है ना, मेरी सारे वीडियोस अगर शुरू से लेकर आखिर तक देखेंगे तो उनमें उसमें बताया गया था कि रशिया खुद चाहता है कि इस बार जो OPEC है वो अच्छा खासा Production cut करे, क्योंकि रशिया को अपना ऑयल महंगा बेचना है उसको भी, ठीक है ना। वो इंडिया को बेचना ही बंद कर दिया उसने, मैं ऑयल महंगा कर दिया तो राइट, तो इंडिया ब्राजील के पास चला गया। तो अब रशिया चाहता है कि उसका ऑयल महंगा हो और महंगा ही ऑयल खरीदे, ठीक है ना। लेकिन हाल फिर भी OPEC से तो सस्ता ही रहेगा, राइट, बट जितना पहले डिस्काउंट में बेच रहा था अब वो डिस्काउंट में नहीं बेचेगा। तो यही बात OPEC को समझ आ गई और उन्होंने कर लिया, क्योंकि OPEC को तो अपना माल चाहिए, उनको तो तेल उनको तो तेल की प्राइस ऊपर जाएगी तो उनको फायदा ही होगा। तो उन्होंने यूएस के अगेंस्ट जाके डिस्कशन कर लिया रशिया के साथ मिलके और ये कर लिया। तो अब देखिए रशिया के साथ OPEC आ गया, मतलब सऊदी अरब वगैरह ये सब चाइना की तरफ जा रहे हैं, मतलब अमेरिका का दबदबा कम होता जा रहा है दोस्तों। यहाँ पे देखिए US President Biden is disappointed by the short sighted decision by OPEC to cut production quota. Definitely because inflation already काफी हाई है लोग, ठीक है ना, बहुत ज्यादा हाई है, ऊपर से आप Crude oil को और क्यों स्पाइक करना, जबरदस्ती जबरदस्ती का स्पाइक था ये, क्योंकि OPEC की जो चुनिंदा कंट्रीज है वो अपना फायदा देखने के लिए पूरे वर्ल्ड में महंगाई फैला रही, राइट। उनका काम धंधा, उनको अपनी इकोनॉमी चलानी, राइट, ठीक है ना। तो the Biden administration vows to find a new ways to temper OPEC's control over energy prices. तो अब क्या करेगा, अब बहुत बड़ी न्यूज आने वाली है दोस्तों, ध्यान से सुनेगा दोस्तों। मैंने इस न्यूज को इसलिए फ्लैश किया, अब इस न्यूज के क्या इंप्लीकेशंस आने वाले हैं। मुझे लगता है कि एक नॉर्मल इन्वेस्टर, अगर आप, मैं मेरे सब्सक्राइबर को स्मार्ट इन्वेस्टर्स बोलता हूँ, लेकिन अगर कोई नॉर्मल सब्सक्राइबर, नॉर्मल व्यूअर्स मेरा वीडियो देख रहा होगा तो दोस्तों उस न्यूज़ को क्या देगा, अरे यार this is a very geopolitical news, simple news है कि अमेरिका को पसंद नहीं आया OPEC का डिसीजन। लेकिन बात यहाँ तक खत्म नहीं होती है। अब नीचे पढ़िए, the Biden administration vow to find a new ways to temper OPEC's control over energy prices. देखिए OPEC मैनिपुलेट कर रहा है, तो अब यूएस क्या करेगा, कुछ न कुछ ऐसा करेगा OPEC के ऊपर, कोई ना कोई कार्रवाई करेगा जिससे OPEC अपने पांव पीछे खींचे, ये तय है दोस्तों, मैं अभी बता रहा हूँ न्यूज़ को, right. The American Petroleum Institute has criticized the administration energy policy, saying the dependence on OPEC and other foreign countries for our energy is a choice, right? इसीलिए देखो, a White House statement following the OPEC decision to defy the Biden administration with an output cut for the now to new ways to temper. अब वो लोग है ना कि नए-नए तरीके निकालेंगे। अब पहले तो OPEC को अमेरिका मदद करता था, राइट, उसके रिसोर्सेज वगैरह में, मिलिट्री डिफेंस वगैरह में, लेकिन अब जो OPEC चाइना की तरफ ज्यादा झुक रहा है, ठीक है ना, चाइना सारी बाजी मार के ले जा रहा है यहाँ पे दोस्तों, अनफॉर्चुनेटली चाइना की तरफ ज्यादा झुक रहा है, तो अब सऊदी को कंट्रोल में लाने के लिए कुछ ना कुछ करने वाला है। Earlier on Wednesday they said cut number production, तो काफी अच्छा खासा प्रोडक्शन कट किया है, ठीक है ना। तो ये सारी न्यूज है दोस्तों, और ये वाली न्यूज ये देख लीजिए, China is expanding its energy footprint in the Middle East. तो ये आप समझ रहे हैं जियोपॉलिटिक्स क्या चल रहा है, चाइना और सऊदी अरबिया और रशिया, ये ट्रायंगल बन रहा है दोस्तों, ठीक है ना। चाइना अपनी एनर्जी फुटप्रिंट मिडिल ईस्ट में डाल रहा है ताकि उसको फ्यूचर में फायदा हो, ठीक है ना। मिडिल ईस्ट में मदद कर रहा है क्योंकि उसको फायदा है, रशिया भी मदद कर रहा है क्योंकि उसको फायदा है, ये तीनों मिलके यूएस पे टूट पड़े दोस्तों। The top of China's agenda is energy terms remain in the Middle East. The recent Shanghai Cooperation Organization summit saw China enhance its influence with several of world's leading players in the oil and gas sector. China is looking to forge a deeper strategic cooperation in a region where the US dominance is showing a sign of retreat. तो दोस्तों जहाँ पे डोमिनेंस है ना, वहाँ वहाँ पे चाइना अपना हस्तक्षेप कर रहा है। जैसे यूएई है, तो यूएई में पहले यूएस का दबदबा था, लेकिन अब धीरे धीरे चाइना एंटर होता जा रहा है। तो ये पॉलिसी, अब मैं इन सबका सार बता देता हूँ कि मैंने इतनी सारी न्यूज़ के बारे में डिस्कशन क्यों किया दोस्तों, उसका मैं सार बता देता हूँ आपको, ठीक है ना। तो ये सारी न्यूज़ का क्या मतलब रहेगा, ठीक है ना, और आ, मतलब क्या इसका इम्प्लीकेशंस रहने वाले हैं, राइट। उन सब न्यूज़ का मैं यहाँ पे आपको Crude Oil के चार्ट में बता देता हूँ। तो मैं Crude Oil के चार्ट पे जाता हूँ दोस्तों। ये geopolitical news दो, दोस्तों बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है, बहुत रियली बहुत मैटर करती है। मुझे लगता है अगर आप geopolitical news को ढंग से समझने लग गए रिलेटेड टू Crude Oil, ठीक है ना, आपको दूसरी geopolitical news जानने की कोई कोई मतलब नहीं रहेगा आपके लिए। लेकिन अगर आप जो geopolitical news है, ठीक है ना, Crude Oil से रिलेटेड, अगर वो आपको अच्छे तरीके से समझ आती है, तो मुझे लगता है कि आप प्राइस, जो भी Crude Oil की प्राइसेस है उसको अच्छे तरीके से समझ सकते हैं किस तरीके से बिहेव करने वाली है in a very good manner, right. वो बहुत ज़्यादा नेसेसरी है। कैंडल स्टिक आप देखते रहिए, but as I always say, candle stick is all about ten percent of stock market, ninety percent is a different things, right, ठीक है ना। तो काफ़ी सारी चीज़ें हैं दोस्तों। चलिए आ जाते हैं, हम, हम अपने चार्ट पे आ जाते हैं। हालांकि काफ़ी सारी न्यूज़ है अभी मैं कवर नहीं की, देखो एक न्यूज़ और फ्लैश हो रही है, लेकिन मैं सारी करूंगा तो वीडियो बहुत लंबा आ जाएगा और नीचे कमेंट्स भी काफ़ी लंबे लंबे आ जाएंगे कि वीडियो बड़ा हो गया दोस्तों। तो अभी 87.77 पे दोस्तों सबसे पहले मैं इंटरनेशनल मार्केट देख रहा हूँ, वन वीक का यूएस का मार्केट देखते हैं क्या होता है भाई। ओके, वन मंथ का चार्ट देख लेते हैं।
ठीक है ना। सो वन मंथ का चार्ट हो गया, थ्री मंथ का चार्ट देख लेते हैं। तो दोस्तों हम इंट्राडे दें, बीटीएसटी मतलब एक दिन का दें, दो दिन का दें, एक वीक का दें, हम टिल वन ईयर का चार्ट देखते हैं क्योंकि हमें चाहिए परफेक्शन। तो दोस्तों मुझे लग रहा है, अगर आप मुझसे पूछेंगे ना दोस्तों, तो मुझे लग रहा है कि अगर ये यहाँ से, ध्यान सुनिएगा दोस्तों ध्यान से, 88.10 के ऊपर जाता है, ठीक है ना। मैं पहले आपको शॉर्ट टर्म प्रोस्पेक्टिव में बता रहा हूँ ट्रेड, फिर उसके बाद आपको इंट्राडे का भी बताऊंगा। तो शॉर्ट टर्म प्रोस्पेक्टिव में पोजिशनल कॉल में मुझे लग रहा है अगर ये 88.10 के ऊपर सस्टेन करता है तो फिर डेफिनेटली आपको 90 के ऊपर के लेवल्स मिल सकते हैं, ठीक है ना। लेकिन सस्टेन करना चाहिए एटलीस्ट 2 मिनट्स दोस्तों, ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है दोस्तों, सुनते नहीं है लोग और जैसे ही क्रॉस करता है ट्रिगर हो जाता है। नहीं, 2 मिनट वेट करना है। ये स्ट्रैटेजी मैं आपको बता चुका हूँ कि 2 मिनट वेट क्यों करना है। जो नए व्यूवर है, सब्सक्राइबर है दोस्तों, हम यहाँ काफ़ी strategies की बात करते हैं। अगर आपको ऐसी strategies जाननी है, रोज़ कुछ ना कुछ नई स्ट्रैटेजी अपनाते हैं हम, क्योंकि हमको चाहिए परफेक्शन, हमारा पैसा लगा हुआ। अगर आपको इस तरह की स्ट्रैटेजी चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी दबा के सेलेक्ट ऑल जरूर दबाइए, आपको सारे अपडेट्स, सारी स्ट्रैटेजी मिलती रहेगी। तो अभी 87.7 है, अगर ये 88.10 के ऊपर जाता है तो 90 के ऊपर के लेवल्स आपको शॉर्ट टर्म में डेफिनेटली दिख सकते हैं। लेकिन अब मैं बात करता हूँ नीचे के लेवल्स में शॉर्ट टर्म प्रोस्पेक्टिव का क्या रहेगा, फिर मैं इंटरडे की बात करूंगा। तो अगर यहाँ से, ठीक है ना, अगर यहाँ से शॉर्ट टर्म प्रोस्पेक्टिव में बता रहा हूँ दोस्तों, मैं जैसे पहले 1 मंथ का चार्ट भी देख लेता हूँ दोस्तों, ठीक है ना। सिक्स मंथ का चार्ट, तो दोस्तों यहाँ से अगर 86.5 के नीचे जा, ए, 86.5 नहीं, 86 पॉइंट, हाँ, 86.8 के नीचे जाता है, शॉर्ट टर्म प्रोस्पेक्टिव में ट्रेड बता रहा हूँ, अगर 86.85 के नीचे जाता है और सस्टेन करता है फॉर एटलीस्ट 2 मिनट नीचे के लेवल्स पे, तो मुझे लगता है आपको वापस से 83 के लेवल्स दिख सकते हैं, ठीक है ना। तो ये आपके हैं शॉर्ट टर्म, अ, प्रोस्पेक्टिव में ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी। अब हम चलते हैं इंट्राडे ट्रेडिंग कैसे करनी, राइट। तो वन डे का चार्ट है, ये हमारे सामने है, वन वीक का चार्ट है। तो वन वीक का चार्ट क्या कह रहा है, देखिए वन वीक का चार्ट ये कह रहा है दोस्तों, अगर आपको इंट्राडे लेवल्स करने हैं तो मुझे लग रहा है कि आपको, अ, अगर ये 87.6 के नीचे जाता है, ध्यान से सुनिएगा दोस्तों, 87.60 के नीचे जाता है and sustain for at least 1 minute, right, उसके बिलो, ठीक है ना, तो आपको एक मुझे लग रहा है कि नीचे के लेवल्स आपको दिख सकते हैं वापस से 87 के नीचे के लेवल्स इजीली आपको दिख सकते हैं, अराउंड 86.80 के लेवल्स आपको क्लियर कट दिख सकते हैं 86.80 के दोस्तों, राइट। तो 87.60, और अगर आप मुझसे पूछे तो मैं ओवरऑल इस पे बीरिश हूँ दोस्तों, क्योंकि देखो जो Crude oil का खेल खेलना था सऊदी ने वो खेल लिया, जो प्राइस अकाउंटेड होने वाली थी उसकी वजह से वो अकाउंटेड हो चुकी है। अब जो भी न्यूज़ आएगी वो सऊदी के अगेंस्ट आने वाली है, क्योंकि यूएस पड़ जाएगा पीछे उसके, राइट। तो अब नेगेटिव न्यूज़ ज़्यादा फ्लो होने वाली है। ये होता है दोस्तों माइंडसेट, you know, जब आप न्यूज़ को सिर्फ देखें नहीं, न्यूज़ को समझना स्टार्ट करें, आगे विजुलाइज करना स्टार्ट करेंगे क्या होने वाला मार्केट में, थोड़ी सी अंडरस्टैंडिंग अगर आपकी रहेगी पॉलिटिकल न्यूज़ की, तो आप बहुत कुछ अच्छा कर पाएंगे दोस्तों, यकीन मानिएगा। Crude oil में मेरे सारे सब्सक्राइबर इस चीज़ के गवाह हैं, राइट, ठीक है ना। कमेंट सेक्शन में आपको देखने को मिल जाएगा जो मेरे नए सब्सक्राइबर नए व्यूअर्स है, राइट। तो ये चीज़ है दोस्तों। अब मैं आ जाता हूँ हमारे इंडियन मार्केट में। इंटरनेशनल मार्केट मुझे लगता है कि मैं एक बार समराइज कर देता हूँ वापस से। स्विंग ट्रेडिंग में, इंट्राडे ट्रेडिंग में अगर 87.60 के नीचे जाता है and sustain for at least 1 minutes, you can see levels around 86.80 के इजीली बाय टुडे इटसेल्फ। अगर ये ऊपर जाता है 88.1, 80, uh, ऊपर के साइड में अगर ये 87.90 के ऊपर जाता है दोस्तों, ठीक है ना, तो आपको यहाँ से बाई बाई करने की मैं दोस्तों बिल्कुल भी सलाह नहीं दे रहा हूँ दोस्तों। अगर ऊपर भी जाता है ना तो आपको नहीं करना है, ध्यान रखिएगा दोस्तों। ऊपर के लेवल्स पे आपको कुछ नहीं करना है। अगर आप शॉर्ट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, मतलब आप नीचे के लेवल्स देखना चाहते हैं। डिस्क्लेमर है दोस्तों, जब भी मैं शॉर्ट बाइंग का जब मेरे मुंह से वर्ड्स निकलते हैं तो दोस्तों वो आपकी रिकमेंडेशन नहीं, आपके लिए रिकमेंडेशन नहीं है। मैं सर्टिफाइड सेबी एडवाइजर नहीं हूँ, मैं सर्टिफाइड फाइनेंशियल एडवाइजर भी नहीं हूँ। I can't give you advice. तो अगर आपको कोई ट्रेड करना है तो प्लीज़ मेरे ओपिनियन अगर आपको अच्छे लगते हैं तो आप ले सकते हैं, लेकिन अपनी खुद की रिसर्च करें, खुद का करें, क्योंकि आपका जो प्रॉफिट है लॉस उसके लिए आप ही जिम्मेदार हो, कोई जिम्मेदार नहीं है। तो ऊपर के लेवल पे मैं आ, कोई भी ट्रेड करने के लिए मेरे हिसाब से मैं उसको प्रेफर नहीं करूंगा, क्योंकि मुझे लग रहा है कि यहाँ से मार्केट क्रैश होने वाला, जी हाँ, यहाँ से मार्केट क्रैश होने वाला नीचे की साइड में। मुझे नहीं लग रहा कि ऊपर की साइड में कुछ लेवल्स आते हैं। अगर फिर भी ऊपर की साइड जाता है तो हमको ट्रेड नहीं करना, वेट एंड वॉच करना है, राइट, ठीक है ना। तो अगर नीचे का लेवल्स बनता है जो हमारा है 87.60 का, तो आपको नीचे के लेवल्स देखने पड़ेंगे। शॉर्ट टर्म प्रोस्पेक्टिव में भी अभी बीरिश हूँ दोस्तों, मैं नाइन्टी नाइन्टी फाइव परसेंट श्योर हूँ कि मैं बीरिश हूँ, यू नो, मुझे उसमें कोई भी शक नहीं, क्योंकि अब सब नेगेटिव न्यूज़ ही फ्लो होने वाली है और कुछ नहीं होने वाला दोस्तों, राइट। तो चलिए बात कर लेते हैं आ, अब हमारे इन प्यारे इंडियन मार्केट की, जो काफ़ी लोग वेट कर रहे हैं। 7160 के आसपास आया हुआ है दोस्तों अभी, राइट, ठीक है ना। तो अब आगे के क्या लेवल्स रहेंगे, तो सबसे पहले तो मैं आपको एक चीज़ पहले 1 वीक तक का चार्ट देख लेता हूँ, 1 मंथ का चार्ट भी देख लेता हूँ, 3 महीने का चार्ट भी देख लेता हूँ, 6 महीने का चार्ट भी देख लेता हूँ एंड 1 ईयर का चार्ट भी देख लेते हैं दोस्तों। तो मुझे लग रहा है कि 1 डे टू जो 1 ईयर का चार्ट है ना, उसमें मुझे ये आ, हो सकता है ऊपर की तरफ चला जाए थोड़ा, लेकिन मैं इस पर बीरिश हूँ ऑन एंड ऑल। जितनी प्राइस ऊपर जाएगी दोस्तों मैं उतना ही उस पर शॉर्ट करता रहूँगा, क्योंकि मैं इस पर काफ़ी बीरिश हूँ, पहली बात जो मैंने इंटरनेशनल मार्केट में भी क्लियर कर दिया। अब आते हैं हमारे शॉर्ट टर्म प्रोस्पेक्टिव में लेवल्स क्या रहेंगे उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो ये है वन डे का चार्ट, ठीक है ना। तो सबसे पहले शॉर्ट टर्म प्रोस्पेक्टिव में जाने के लिए हमको कम से कम 1 मंथ का चार्ट तो देखना ही पड़ेगा, राइट। 3 मंथ का चार्ट भी देख लेते हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे मुझे लग रहा है कि अगर 7150 के नीचे भी जाता है ना, 7140 के नीचे जाता है, शॉर्ट टर्म प्रोस्पेक्टिव बोल रहा हूँ, 7140 के नीचे जाता है, तो मुझे लग रहा है कि आपको लेवल्स ईजिली अगेन आपको 7000 के नीचे के लेवल्स ईजिली 6900 के लेवल्स आपको दिख जाएंगे, ठीक है ना। डेफिनेटली वो लेवल तो आपको आने ही वाले हैं शॉर्ट टर्म प्रोस्पेक्टिव में। शॉर्ट टर्म मतलब मेरा होता है 2 डेज टू टू वीक मैक्सिमम, वो हमारा शॉर्ट टर्म प्रोस्पेक्टिव होता है। तो मुझे लग रहा है कि 7140 के नीचे गया और सस्टेन किया एटलीस्ट टू मिनट, तो आपको इजीली 6900 के नीचे के लेवल भी दिख सकते हैं, बट 6900 तो मुझे लग रहा है कि काफ़ी दिख ही जाएगा। मैं तो यहाँ पर क्रैश की बात बोल रहा हूँ, देखना मुझे ऐसा लग रहा है कि जैसे ये बहुत सडन क्रैश होगा, राइट, ठीक है ना। तो अब आ जाते हैं हमारे ऊपर के लेवल पे। ऊपर के लेवल में मेरे कोई भी लेवल्स नहीं है दोस्तों। अगर ऊपर जाता है तो मुझे लगता है कि वेट एंड वॉच करना चाहिए और कुछ नहीं करना चाहिए। ऊपर के लेवल्स में हम किसी तरह की कोई, मैं तो नहीं चाहूँगा कि मैं किसी तरह के ऊपर के लेवल्स पे अपनी बाय करूँ, ठीक है ना। तो मैं अब स्विंग ट्रेडिंग बता देता हूँ कि स्विंग ट्रेडिंग क्या है भाई, अपना इंट्राडे का क्या रहेगा। देखिए इंट्राडे में ये वन वीक का चार्ट है, ठीक है ना। तो वन वीक के चार्ट के हिसाब से और इसके हिसाब से तीन महीने के चार्ट के हिसाब से देखिए वही है, मुझे लग रहा है कि सात हज़ार एक सौ पैंतालीस के नीचे जाता है, ध्यान रखिएगा दोस्त, सात हज़ार एक सौ पैंतालीस के नीचे जाता है और सस्टेन करता है, then I will short it and मेरे टारगेट्स रहेंगे अराउंड सात हज़ार पचास के आसपास के रहेंगे, ठीक है ना, अच्छे खासे लेवल्स रहेंगे। So I am quite bearish on that, ठीक है ना। मैं हर लेवल पे शॉर्ट करने की कोशिश करूंगा दोस्तों सीरियसली। अगर ये सात हज़ार एक सौ पैंतालीस के नीचे जाता है तो मुझे लग रहा है सात हज़ार के लेवल भी दिख सकते हैं आपको आज ही। तो बट आप अपने हिसाब से ट्रेड कर सकते हैं। अगर आपको एक परसेंट चाहिए आप एक परसेंट लिए, आपको पॉइंट फाइव परसेंट में अगर आप सेटिस्फाइड तो पॉइंट फाइव लिए, आपको वेट करना तो आप वेट करिए, लेकिन अपना डिसीजन दोस्तों आप खुद लीजिए। अब मैं बात कर लेता हूँ रिस्क मैनेजमेंट की। देखिए रिस्क मैनेजमेंट एक प्रूवन टेक्निक है दोस्तों, हमने प्रूव करके, मैंने दोस्तों इतने सारे वीडियोस बनाए, जो मेरे नए सब्सक्राइबर है दोस्तों सारे वीडियो जाके देखिए, और मैं आपको गारंटी देता हूँ जो मैं रिस्क मैनेजमेंट की यहाँ टेक्निक बता रहा हूँ वो एक प्रूवन टेक्निक है, उनको हमने इंप्लीमेंट किया है, मैंने इंप्लीमेंट किया, मेरे सब्सक्राइबर ने इंप्लीमेंट किया, और इंप्लीमेंट करके हम Crude oil 120 था तब से हम कर रहे हैं दोस्तों ट्रेड। Crude oil 120 से, 120 से 100, 120 से 80, 80 से 90, 90 से 80, ये हमने सिर्फ रिस्क मैनेजमेंट की टेक्निक करके हमने बहुत भारी भरकम मैंने बहुत मुनाफा कमाया दोस्तों। तो वो क्या टेक्निक है वो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। एग्जिस्टिंग सब्सक्राइबर को शायद पता होगी कि आपको एवरेज करना है दोस्तों। ध्यान रखिए दोस्तों, जब भी आप श्योर नहीं है और जब भी जैसे OPEC की न्यूज़ आ रही है तो आपको पता है वॉलेटिलिटी होने वाली, तो वहां आप अपना हंड्रेड परसेंट क्यों इन्वेस्ट कर रहे हैं, राइट। जब आप नाइन्टी परसेंट श्योर हो, टेन परसेंट आप श्योर नहीं हो, तो आप फिफ्टी परसेंट अपना इन्वेस्टमेंट लगाओ वहां पे, फिफ्टी परसेंट मनी रखो, फिफ्टी परसेंट फिर एवरेज करो। जिस तरीके से आप एस I P करते हैं ना, उसी तरीके से आप प्राइस में भी एस I P करिए और प्रॉफिट में भी उसी तरह की एस I profit भी एक साथ बुक नहीं करना, धीरे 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 इस तरीके से दोस्तों करोगे तो हो सकता है आपको थोड़ा प्रॉफिट कम हो, लेकिन आप हमेशा सेफ रहेंगे दोस्तों। ये टेक्निक अपना के हमने बहुत सारा बहुत सारा पैसा कमाया दोस्तों। और अब दोस्तों एक टेक्निक और है, देखिए जैसे जब मैं बोलता हूँ ना दोस्तों, एक चीज समझिएगा, समझने की कोशिश करिएगा दोस्तों, जब शॉर्ट टर्म प्रोस्पेक्टिव में हम कुछ बोलते हैं कि मैंने बोला शॉर्ट टर्म सेल है, और स्विंग ट्रेडिंग में भी अगर मैं बोलता हूँ कि मुझे शॉर्ट करना है, तो दोस्तों उसमें फायदा क्या होता है? उसमें फायदा ये होता है कि अगर मैं शॉर्ट मान लो स्विंग किया मैंने और शॉर्ट किया और वो ऊपर चला गया, तब भी मैं क्वाइट रिस्क फ्री हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि स्विंग में भी मैंने शॉर्ट किया था और रिस्क शॉर्ट टर्म में तो शॉर्ट आना ही। लेकिन अगर वो दूसरी कंडीशन होती है कि भाई स्विंग में मैंने आपको बोला शॉर्ट करने की, लेकिन शॉर्ट टर्म में बाइंग है, तो अब उसमें कंडीशंस में रिस्क क्या आ जाती है कि जब मैंने स्विंग लिया शॉर्ट के लिए और बाई चांस वो ऊपर चला गया, ठीक है ना, तो मुझे फिर वहाँ पे मेरा लॉस बुक ही करना पड़ेगा, क्योंकि हमने तो शॉर्ट टर्म में भी बाय बोला, फिर और ऊपर जाता जाएगा शॉर्ट टर्म में, तो, तो वो एक रिस्क हो जाती है। तो अगर दोनों शॉर्टिंग आपको स्विंग पे भी शॉर्टिंग का रहे और आपका लॉ-, लॉन्ग, अ, शॉर्ट टर्म में भी शॉर्ट करने का रहे, तो मुझे लगता है कि उसमें डबल फायदा है, आप हर तरीके से जीत में रहेंगे। तो आ-, ये स्ट्रैटेजी दोस्तों आपको ईजाद करनी पड़ेगी। आप हर बार मुझ पे डिपेंड ना रहिए, थोड़ा इनोवेटिव बनिए, थोड़ा क्रिएटिव बनिए, ठीक है ना। अगर आप जैसे जो ये जो चार्ट वार्ट के अलावा बहुत कुछ है लाइफ में, स्टॉक मार्केट में और भी बहुत कुछ है, आपका इनोवेशन, आपकी क्रिएटिविटी जब तक ये नहीं आएगी ना दोस्तों आपके अंदर से, ट्रस्ट मी, 8 साल का एक्सपीरियंस है मुझे, कुछ नहीं कर सकते। ये जो हरी पीली नीली लाल कैंडल जो लोग कराते हैं ना, अच्छा बात है, टेक्निकल चार्ट देखना अच्छी बात है, लेकिन उसी में उनकी जिंदगी निकल जाती है दोस्तों। ये सिर्फ हरी पीली नीली कैंडल से मार्केट नहीं चलता है। अगर उसी से मार्केट चलता होता ना, तो मुझे लग रहा है कि आपको हर तीन, गुजरात में हर 3 बच्चों में से एक बच्चा है ना ये करता है, राइट। तो ऐसा नहीं होता दोस्तों, ये आप अपना ऑब्जर्वेशन करिए, थोड़ा समझिए चीज़ों को, फिर उसके बाद ट्रेड करना स्टार्ट करिए दोस्तों। तो आशा करता हूँ कि मेरा वीडियो पसंद आएगा। Overall I am quite bearish on crude oil international market as well as Indian oil market. अगर ये ऊपर जाता है बाय चांस, अगर ऊपर जाता है तो मैं कुछ नहीं करूंगा, किसी तरह का कोई ट्रेड नहीं लूंगा, सिर्फ वेट एंड वॉच करूंगा। 90 के ऊपर के लेवल के वेट एंड वॉच करूंगा, अगर वो आता है तो ठीक है, ठीक है ना। तो आशा करता हूं कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को बिना लाइक किए मत जाइएगा, क्योंकि आपके लाइक से मुझे मोटिवेशंस मिलता है, ठीक है ना। तो please like my channel, like my videos, share my videos to others and try to support me to grow my channels. With this call, this is Ajay and signing off.